तेंक यू डेपुटी चेर्मन सर सर आज ये जो इंसल्वंसी और बैंक्रफ्टी कोड जो है इस जो ये जो बिल बनाया गया था माई कौन करवा इस बिल को बनाने के लिए जिस कमिटी का गठन किया गया था उस कमिटी में हमारे साथी सांसत भूपेंदर यादाव जी के साथ में मुझे काम करने का मौका मिना सर आज बहुत से दोस्तों ने बहुत से साथियों ने अपनी अपनी बात रखी former finance minister श्री चिदंबरम जी ने भी कई अपनी बातों को रखा लेकिन more or less सभी लोग इस बात से सहमत हैं कि this is need of the time, this amendment code is need of the time sir ये जो code जिस intention ज़रूरत की वज़े से लाया गया है वो बहुत ज़रूरी है देश में कई कमपनियों क्योंकि इस आर्थिक स्थिती ठीक रही है वो लोंच नहीं चुका पा रहे हैं ब्याज बरता जा रहा है NPA हो रहे हैं हो चुके है sir ये circumstantial NPA है ये willful है ये एक अलग जाच का विशे है, सरकार इसमें अपना काम कर रही है sir IBC को लाया इसलिए गया था कि जो कमपनियां एसेट वर्दी है जिनके पास में एसेट वर्पूर है और लोन नहीं चुका पा रही है NPA हो गई है वो कमपनि इंसॉल्म अगर प्रमोटर्स उसको अपने आपको इंसॉल्मन डिक्लेर करते हैं और IPR के प्रोसेस के द्वारा नए इंवेस्टर लाकर उस कमपनी को टेक ओर करना चाहते हैं चलाना चाहते हैं इसका सरकार समत्रम करती है इसको कराना चाहती है इसलिए इस कोड को लाया गया sir इससे सब में बड़ी बात जो है कि देश का economy तो ठीक रहेगी इससे employment भी जो है वो बरकरार रहेगा sir सारी दुनिया में insolvency और bankruptcy जो गोड है वो एक well defined well established process है sir इस process के दौरान ये देखने में आया कि कुछ कमपनिया जिन्होंने अपने आपको insolven declare किया उन्होंने बाद में कुछ इन्वेस्टर्स को साथ में लेकर सामने लाकर उन्हीं की खुद की कमपनिया जो वो insolven declare कर चुके उसको टेक ओर करने का प्रयाश कर गई है यह एक बड़ी चिंताजनक स्थिती उत्पन्द हो गई थे sir इससे doubt creates हो जाते थे सर यह एक पूरी सिक्वेंस से इसको ध्यान से देखना होगी पहले लोन लिया रीपे नहीं किया इन्सॉलवन डिक्लेर कर दिया और बाद में नए इन्वेस्टर्स को साथ में लेकर खुद उस कंपनी को फिर से टेक ओर करने का हम लोग प्रयाश कर रहे हैं सर यह एक सिस्टेमेटिक डेलिबरेट लोन न चुकाते हुए अपनी कंपनी को एक हेर कट के माध्यम से खुद के कंट्रोल में रखने का प्रयाश है सर मैं बहुत टेक्निकल डीटेल्स में नहीं जाओंगा इसकी सेक्षन में क्या प्रोवीजन है जब माननी है वित्तमंत्री जी अपना जवाब देंगे तो उसमें यह सारी चीजे विस्तार से आ जाएगी सर इस समस्या को रोकना बहुत जरूरी था इसलिए यह अमेंडमेंट औरिनस के दारे तुरंट लाया गया इसमें साफ कया गया है कि आपकी कंपनी जो इन पिय हो चुकी है उसे आपको टेक ओवर नहीं करने दिया जाएगा और अगर करना है तो पहले आप उसका जो ओवर्डिव इंट्रेस्ट है उसको पे करिए बैंक अकाउंट रिगुलराइज करिए इससे आपका इंटेंशन साफ दिखाई देता है कि नहीं हम लोग इस कंपनी को वास्तविक में चलाना चाहते हैं हेर कट के माध्यम से अपने कंपनी को कबजा करने का हमारा कोई इरादा नहीं है सर इससे जो फिर से जो प्रमोटर्स बिड़ करें चाहते हैं उनके इंटेंशन जो है तो काफी साफ नजर आ जाते हैं सर कई वक्ताओं ने अपनी बात में कहा कि छोटे लोगों को इसमें छोड़ देना चाहिए सर कानून जो है वो चाहे बड़ा डिफॉल्टर हो या छोटा डिफॉल्टर हो उसमें डिस्टिंग्विश कैसे कर सकता है यह मेरे समझ के बाहर की चीज़ है सर मोधी सरकार की सपष्ट नीती है support the needy and punish the guilty इसी भावना को ध्यान में रखकर गरीबों के खून पसीने का जो पैसा है उनकी जो कमाई है वो गलत हाथों में नह चले जाए इसी भावना को ध्यान में रखकर भी इस औरिनस को लाया गया था इस amendment बिल को लाया गया सर इस amendment के इस ordinance के आने के बाद में अगर हम लोग कुछ पुरानी चीज़ों को ध्यान दे सर इस से बैंकों की स्थिती बहुत मजबूत हुई है share market में बैंकों के जो shares की price है वो जिस दिन से इस ordinance की ordinance लाया गया और बाद में amendment बिल लाने की चर्चा की गई उसके बाद से लगातार उनके जो सेंसेक्स की prices है उसमें इजाफा हो रहा है लोगों में एक डर भी बैढ़ गया है कि वह अगर जिसको हम कहते हैं कि fear of God अगर हम लोग गलत तरीके से काम करने जाएंगे तो हमको इस तरीके से खुद की company को take over करने नहीं दिया जाएगा इस देश के economy में एक समय बहुत बड़ा योगदान भी रहा है उन्होंने यह कहा कि नहीं हम खुद की company को बिढ़ करना चाहते हैं फिर से take over करने के लिए insolvent company को लेना चाहते हैं लेकिन हम पहले interest भरने के लिए तैयार हैं उसकी व्यवस्ता हम कर रहे हैं यह दिखाता है कि वो जो अपने assets हैं उसको फिर से regularize करना चाहते हैं सर इस bill को जब ibc को जब लाया गया था तो देश की economic स्थिती को ध्यान में रखके सभी दलों ने उस भावना के साथ इसको पास किया था कि इससे हमको आर्थिक मजबूत ही मिलेगी मैं आज आपके माध्यम से सारे सदन से सभी पार्टियों से अपील करता हूं कि इस amendment code को भी उसी भावना के साथ पास करे और देश की अर्थ्योस्ता को मजबूत करने में योगदान दे ब